हेलो इस्टुडेंट वेलकम बेक टु माई चैनल सम्राट करने में चितने बच्चे दोजर पचीस बोड़ एजाम का पेपर देने वाले हो तो उनकील वीडियो सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है मेरे प्यार बच्चो आज मैं आप लोगों के वायरल पेपर बताने वाला आप लोगों को और इस पेपर को हल करने के लिए आपके पास टाइम दिये जाएंगे वो तीन गटे 5 मिट का समय दिये जाएगा इस पेपर को हल करने के लिए नीचे जब हम बढ़ेंगे तो यहां पे नोट दिया गया नोट पर बहुत ही जादा जरूरी है नोट में आप इसके बाद दूसरा बोला है कि इस प्रस्ण पत्र के और दो खंड है मतल्ल यह पेपर दो खंड में बना वाए एक तुखंड झाल में तीसरा आ एक खंड झाल मैं एक आंके के पीस बहुत हवी कल्पिया प्रस्ण है खंड में 20 प्रस्ण पूछा जाएगा आप लोगों को इसके बाद खंडबा में 50 अंक के विश्ट्रित उत्रिय प्रस्ण पूछे जाएंगे आपको, जिसमें से आप लोगों को 2 नंबर, 4 नंबर और 6 नंबर के प्रस्ण आपको देखने को बिलेंगे, इसके बाद देखें यहां पे क्या है, से आपको लिखा हुआ मिलेगा, प्रस्ण प्रस्ण से आरण कीजी और अंतिम प्रस्ण तक करते जाए, तो इसके बाद है तो उत्तर पुरा प्रिष्ट पर किजें और उस प्रिष्ट पर कोई हल न कीजिए कहने का मतलब कि अगर जो आप रफ कार करना चाहते हैं तो जो page मिलेगा पेज के आप लोगोगों के मिलेगा copy के last में आप रफ कार कीजिए लास्ट में फिर उसको काड दीजेगा इसके बाद रचना के परशनों को हल में रचना रेका नहीं पूछा गया तो रचना के परशन को समझेत में आवसे लिखें इसके बाद है लाश्ट आप लोगों के निर्देश के जीन परशनों के हल में चीतर खीचना आवसे खीचे बीना चीतर के ऐसे हला पूरुड और असुद देमाने जाएंगे जो चीतर बनाने वाले परशन उसको चीतर बनाना ही आपको पड़ेगा आने था उसमें नंबर आप लोगों के काट लिए जाएंगी इतना याद रखो देखो असपास टूसमें बोल रखा है पेपर इस्टार्ट होता है यहां से आप लोगों का खंड और खंड आओं में बहुविकल्पिय प्रशन है और देखे पहला बहुविकल्पिय प्रशन क्या पूछा गया है कि यदि 65 और 117 के यसीफ को 65 P-117 के रूप में बेक्त किया जाए तो P का मान होगा यह एक परशन पर डिसकस करूँगा आप ध्यान से देख लेना बात में भूलना मत एक्जाम में जाके कि भूल जाना और वहां पे आप नंबर ना लेकि आओ पाओ सत्तर में सत्तर में बले कराना पूरा इस्टेप बाई स्टेप में आप लोगों को बताने वलाओ देखिए द्यान से समयने का प्रयास करो कि 65 और 117 का पहले यसीफ निकालो जो यसीफ आप उसको इतना के बराबर कर दो देखिए तो चुमल क्या करेंगे हम लोग क्या से स्को सॉल्ब करेंगे 65 आप 65 लिग दो 65 का आप सबसे पहले क्या गरबर करोग आप भाज बुरो न postp babys work करोगे आप भाजी खन करोगे तो 65 को आप क्या लिख सकते हो तो GI फे सकते हो 5 गूड़े 13 Hey क्योंकि 13 65 होता है अब भाजी खढ़ी की रुपिया आप ने तोड़ दिया एक सो सतर की बारी ग्याद करते थे यहां पर लिखेंगे HCF, HCF क्या होता, highest common factor, जो दूनों में common हो, तो आपको होगे 73 इसमें भी है, 13 इसमें भी है, तो 13 जो है, उसका क्या हो जागा, ESCF हो जागा, अब 13 यहां पर क्या हो गया, ESCF हो गया, जब 13 ESCF हो गया, तो ESCF को 65P minus 117 के बराबर कर दो, simple, तो यहां पर कर देते हैं, यह हो जागा, 65P और minus 117 के बराबर हम कर देंगे 13 को, अब यहां पर देखें आंसर कैसे आगा, यह हो जागा, आप लोगों का 65P बराबर 13 और minus 117 उदर जागा, तो पलस 117 हो जाएगा, तो यहां से क्या हो जागा, आप लोगों का 65P बराबर 7, 3, 10, और 1, 1, 2, 1, 3, और यह कितना हो जागा आप लोगों का 1, 130, यहां पर लिख देता हूँ, 130, अब यहां पर किसकी बेल कुछा है, तो P से पुछा है, तो P बराबर क्या हो जागा, 130, और यह आपका 65 इदर और यही P का पेलू तो हमसे पुछा था कि P बराबर क्या होगा, तो P बराबर 2 आ गया, इसका मतलग यहां पर B वाला आपसन जो है, बिल्कुल राइट आंसर हो जागा, देखिए, दो दिया है, बिल्कुल, तो यह प्रेक्टिस करके जाना, ठीक है, अब तुनलत जाकर कमान होगा, देखिए, कैसे इसको लगाएगे, बहुत ही जादा सिंपल है, मेरे प्यार होचू, देखो, कैसे इसको लगाएगे, मैं पेज ले लिया, अब यहां पर आपको करना क्या सिंपल, यहां पर तू लिख होगे, फिर इन्टू, इसमें इन्टू का चिंच छुपा कर दो, तो अभी हमने देखा एक, इसका क्या कर देना आपको, इसको आर कर देना है, अब देखे क्या होगा यहां पे, तो दो को गुड़ा एक में करोगे, तो उपर तो दो आगया, और नीचे आपके क्या जागा, एक पलस, एक का स्कॉर करोगे, तो एक ही आने वाला है, तो यह होजागा, उपर तो दो, और नीचे एक, एक मिलके क्या होजागे, दो, और दो से दो जब काट दोगे, तो क्या बज़ागा, शिर्फ यह कही तो आएगा, यह होगी आप लोगों का आंसर, तो एक दोखो आपसन में दिया है, ऐसा होई नहीं सकता कि ना दे, सी वाल अठारा और चोबिस का लशा है, अब यहाँ पर लशाग याद करना है, ठीक है, देखें किस प्रकार लशाग याद किया जाता है, तो लशाग याद करने के लिए सबसे पहले, अब भाज़ा गुणखणी की रूपे तोड़ेंगे सब को, तो यहाँ आपको पंदरा है, ठ अठारा दू, गुड़े तीन, गुड़े तीन, इसी तरह नीचे आप बढ़ेंगे चोबिस, चोबिस है, चोबिस को हम क्या लिख सकते हैं, तो चोबिस को हम लिख सकते हैं, दो से कटाओंगे, तो बारा बार में फी दो से कटाओंगे, तो छे बार में तो दू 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 यहां पर तीन पर पाँच भी एक बार तो पर दो पर एक लिख सकता हूं इसी तरह तो यहां पर तीन पाउर एक लिख सकता हूं बिल्कुल चलिए तो मैंने आप लोगों नियम बताया था कि आभाजे संख्या लीजिए और सबसे बड़ी घात लीजिए ठीक है तो यहां पे कौन कौन से अभाजे संख्या इसमें दिख रहे हैं एक तो दो एक तो तीन एक पाँच सबी अभाजे संख्या कौन कौन सी है एक तो दो है एक तीन एक पाँच तो मैं दो को लूँगा ती तीन कि सबसे बड़ी गात क्या है थीन के सबसे बड़ी गात क्या है इसको अब आ तो 360 जो है आगे आप लोगों का LCM, अब बताए कोई दिक्क्यत है इसमें, थोड़ा सभी दिक्क्यत हुआ आप लोगों को नहीं होना इक नहीं चाहिए, 360 का मतलब मेरे प्यारवचो यापे D वाला आपसन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो गया, कोई समस्य आप लोगों को नही होगा ही नहीं होगा बिल्कुल, आप अब बस ध्यान से वीडियो देखते जाईए, एक ऐसा प्रश्न होगा जो आप लोगों को न समझ में आए, सारे प्रश्न समझ में आएंगे, गरांटी मेरी बस अब ध्यान से सुनते रहो, चोधा प्रश्न देखलो क्या है, 148-180 का सर एक सो पचासी में हम किस का भाग देंगे, 148 का, भाग बिदी द्वारा आप मसक याद करना जानते हो ना, भाग कितनी बार जाएगी, एक बार में, तियो हो जागा 148, ठीक है, यह देगा, आसल तो 15, 15 में से 8 जागा, तो 8 साथ जागा, यहाँ पे 7, 7 में से 4 जागा, तो 3 यह आपका कैंसल, कितना होगा, आप साइंतीस, आप साइंतीस का भाग देंगे, हम लोग किस में, 148 में, तो 37 जो को हता है, 149, अब यह कट गया, तो जिससे पूरा का पूरा कट जाता है, वह ही आपका मसक अलाता है, यहाँ मसक जो है, यह सियफ क्या जाएगा, साइंतीस अब करना है, जब सरल्थम रूप पूछे न, कि 149, 150 का सरल्थम रूप बताईए, तो जो इस असियफ आया है, उसी असियफ से भाग दे दो, ऊपर नीचे, तो 37 का भाग दे देंगे, और नीचे भी 37 का भाग दे देंगे, तो आप डेखो, 149 में, जब 37 का भाग दोगे, तो कितना बार में कड़ेगा, च्यार बार में कड़ेगा, अजब 37 गभाए 150 में दोगे, तो 7 पाच से 35 बार में कड़ेगा, तो 4 बटे के 5 जो इस प्रस्ण के क्या जाएगा, बिल्कुल आंसर आजाएगा, इससे सरलतब रूप होई नहीं सकता, अभी इससे छोटा होई नही आगे देखिए, पांचवा प्रस्ण, देखिए पांचवा प्रस्ण क्या है, पांचवा मेरे प्यार वच्चों कि P के की समान के लिए, समिक्रण 3 एक्स माइनस Y पलस 8 बरावर 0 और 6 एक्स मानस PY बरावर 14 के समपाती रखाएं निरूपीत करती हैं, बहुत जिबरदस प् वच्चों के PY पलस 8 बरावर 0. यह पहला हो गया. दूसरा है आप लोगों का 6X माइनस PY बरावर में आपका क्या दिया है, सोर्ग दिया है, यह काम बस करूआ आप कि जो सोर्ग है उसको इधर लाओ, तिया हो जागा आप लोगों का 6X माइनस के PY पलस 8 इधर आगा, तो मैनस के सो रव बरावर क्या बज़ेगा जीरो यह काम आपको कर लेना है यह आपका पहला रहा है तो पहला रहा है कि समिखण आप A1 X B1 Y Pless C1 मानलो तो यहाँ लिख लेना A1 X प्लस B1 Y प्लस C1 बरावर 0 यह पहला रहा है तो उसका पहला रहा रहा किसम इकड़ अपने माल लिया, इसके बाद यह दूसरा रहा है, तो इसको वही चीज मालो, बस A2 मालो, B2 मालो, C2 मालो, तो यह हो जागा आप लोगों का A2X plus B2Y और प्लस C2 बराबर 0, अब इसका तूल्ना कर लो, तूल्ना करके आप A1 B1 C1 यहाँ से A2 B2 C2 निकल लोगों, तूल्ना करके, तो यहाँ से 1 X देखो, कैंसिल हो जाएगा, तो A1 बराबर क्या गया, तीन आगया, इससी तरह Y Y cancel हो जाएगा, तो B1 बराबर Y क्या गया cancel करोगे तो B2 बरावर माइनस के P आ गया और C2 बरावर के आ गया माइनस के सोरा आ गया सब्या गया आप लोगों को चलिए तो यहां से आप A2, B2, C2 का भेलो निकाल दिया आपने अब यहां से चीज बोला था आप लोगों को कि संपाती रेखाईनी रूपीत करती है उसने क्या बोला थां कि संपाती रेखाईनी रूपीत करती है संपाती रखानी रूपीत करती है यही तो बहुता है कि संपाती रखानी रूपीत करती है तो संपाती रखानी रूपीत करती है तो उसका समीकरण होता है लिख लो यहां पर लिखवा देता हूं उसका समीकरण यह कहता है कि A1 बाटा A2 जो होता है वो बरावर होने लगता है B1 बाटा B2 के और यह बराबर होने लगता है C1 बाटा C2 के कब जब आप कहेगा कि संपाती रखाए होती है तो यही प्रतिबंद होता है अब यहाँ बस value तो आप लोगों को रखना है कितना सिफ पले देखो value रख लो A1, A1 का value है 3 फिर नीचे A2, A2 का value यहाँ से 6 बराबर B1, B1 का value इदर का माइनस एक और B2 का value यहाँ से माइनस के P बराबर C1 का value यहाँ से 8 और C2 का value यहाँ से नीचे माइनस के सुरह हो गया अब यहाँ से क्या करेंगे तो यहां से सिर्फ चाओगे तो इन दोनों से ही मिलके आप हल कर सकते हो, इन दोनों से पो लेकर ही हल कर सकते हो आप, देखो, तो यहां क्या होगा, माइनस से माइनस से कैंसिल कर दो, पी का गुड़ा जब तीन में करोगो तो यह तीन पी हो जाएगा, बरावर छे का तो यहां पर देखते हैं आपसन में देखे आपसन में दो मतब देखे बी वाला आपसन बीवाला दो दिख रहा है न बिल्कुल यह होगा राइट अंसर बहुत ही जादा सेंपल है समझ में आप लोगों को चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखे सेम क्यूसन वही है कि उसन न वहाँ पे संपाती था तो हमने पी का मान गयात कर रहा अब यहां पे समानतर है सेम नियमे रहेगा बस प्रतिबंद वहां से चेंज हो जाएंगे तो आप लोगों को बस बहलू आप लोगों कर देना में आप भलतर की दिखा देता हूं आप पो सिंपल सबसे पहले आप जिरू होना चाहिए यहाँ बबराबर में जिरू न fils दो को इधर लाग तो दो को इधर लागोते हो जागा आप लोगों का तीन याक्स प्लस दो पी प्लस दो इहागा तो माइनस 2 बड़ाबर जिरू अब यह तो हो गया न तिस आफ लोगोnd तो पहला रेखा हो गया यह आप लोगों, दूसरी रेखा हो गया, तो पहला वाला से ते A1, B1, C1 निकलेगा, दूसरा वाला से A2, B2, C2 निकलेगा, तो मैं डारेक्टर निकाल देता हूँ आप लोगों को, अब A1 बराबर क्या होगा A1 मतलब X का गुड़ां तो X का गुड़ां 3 है इसी तरह B1 क्या होता है Y का गुड़ां Y का गुड़ां के आपर 2P है इसी तरह C1 C1 बराबर अचे अरपद जो कि माइनस 2 दिया हुआ है तो यहां से A1, B1, C1 निकल गया यहां से A2, B2, C2 निकल लो तो यहां से क्या हो जागा A2 बराबर A2 मतलब X का गुड़ां X का गुड़ां के आपर 2 है B2 क्या होगा B2 मतलब Y का गुड़ां के आपर 5 है C2 मतलब अचे अरपद जो कि दिया है प्लस 1 तो यहां सब पूच्ट निकल ली गया अब बस यहां पूचा है समानतर हों यहां पूच दिया कि अगर समानतर हों तो P का बेलू बताईए तो यहां पर बस नियम आप लोगों का चेंज हो जाएगा समानतर में क्या होता है मेरे प्यार बच्चों कि A1 बाटा A2 बराबर तो होता है B1 बाटा B2 के लेकिन यह बराबर नहीं होगा C1 बाटा C2 के अब उस समानतर में क्या होता था कि 3 बराबर होता था लेकिन बस यह वाला बराबर C1 बाटा C2 बराबर नहीं होगा तो हम लोग बेलू रख लेते हैं A1 का बेलू 3 रख लेंगे A2 का बेलू यहां से 2 रख लेंगे बराबर B1 का बेलू यहां से 2 P रख लेंगे और B2 का बेलू यहां से हम लो 5 रख लेंगे आप देखिए 2 को गुड़ा P में करोगे तो 2 दूनी के 4 P बराबर 5 को गुड़ा 3 में करोगे तो पांत याई 15 अब यहां से पी के बेलो निकालो तो पी बरावर के आजागा पंदरा चार गुड़ा में तो चार यहां भाग में आ जागा तो पी बरावर पंदरा बटे चार क्या यही आंसर है बिल्कुल देखते हैं आपसन में दिया है तो हुई नहीं सकता कि न दे 15 बरावर आठ तो साइन ठीटा कमाने यहां पे पूछा है यह भी प्रस्ण बहुत ज्यादा ही इजी है देखे कैसे इसको हल करेंगे चलिए इसको भी द्यान से समझें मैंने एक पेज ले लिया तो देखो सात्वा प्रस्ण क्या है यहां पे पंदरा दिया है ना पंदरा य यह 15 गुड़ा में 15 उधर जाए तो क्या हो जागा भाई म में हो जाएगा अब बात बताव का तीटा वरत है आधार वर वटे के लम तो आधार वट चेलंगेन हो जागा अध्यूञा है यहां पीरन यहां से कड में क्या निकाल सकता एक नहीं पाइथा गूरस नियम लगा निकालें तो कड़ बराबर क्या होता है कड़ बराबर फार्मूला होता है यहाँ पे कि लंब का स्क्वाइर प्लस आधार का स्क्वाइर करड़ी में यही तो होता है कड़ बराबर तो यहाँ से कड़ बराबर आप निकाल लो तो लंब इस्क्वाइर लंब यहाँ पे 15 है तो यह हो जागा 15 का इस्क्वाइर प्लस आधार इस्क्वाइर आधार यहाँ पे 8 है तो यह हो जागा 8 का इस्क्वाइर यहां तक सम्झम्यार आप लोगों को तो यहां पे कड बराबर क्या हो जाएगा करणी में 15 कवर्ग करणी तो कितना हो जाएगा 225 प्लस 8 कवर्ग करणी तो 864 इसके बाद अगर कड यहां से निकालोगे तो कड बराबर करणी में कितना जाएगा पांच, चार, नो, छे, दू, आठ, यहाँ पे दो, 289, तो कड़ बरावर क्या जागा, 289 किसका वर्ग मुलो था, आप बताओ, आपको वह सतरक होता है, तक कड़ का बेलू कितना आ गया, सतर, आमसे बेलू पूछाए क्या, साइन टीटा आता, साइन टीटा बरावर क्या होत देखे, 15, 17, D वाला प्रशन जो है, राइट आंसर हो जागा, आगे बढ़ते हैं, इसी तरह सारे क्यूशन आप लागा पाऊगे, बस ध्यान से बीडियो देखलो, एक बार अपने से प्रेक्टिस कर लेना, जब अपने से प्रेक्टिस कर लोगे, तो पूरा दिमाग में छ समरूप तिरभूज हैं, तथा कोड A बराबर 75 और कोड Y बराबर 70 अंस हो, तो कोड C का मान गया, थोड़ा सबस दिमाग लगाना है, इसके बाद तुरंत आंसर आजाएगा, हमें क्या करना है कि दो तिरभूज में बना लेता हूं, छोटा सा समझाने के लिए बना लेता यहां चीज बोला है, दोनों समरूप हैं, दोनों समरूप हैं, और कोड A 75 और कोड Y 75 अंस दिया है, अब पूछा है कि कोड C का मान गयात कीजिए, अब एक बात मेरे प्यारवचों ध्यान से आप सुनना इस बात को, जब आप जानते हो कि तिरभूज A, B, C, यह समरूप ब हमारे पास दिया है, एक्स वाई जेट इन दूनों में ध्यान से जब हम लोग देखेंगे तो हमें एक चीजे देखने कर मिलेगा कि अबी बटे में यक्स वाई भुजाओं का नुपात बराबर होगा ना ऑब बटे में यहां पे यक्स वाई कर दूँ बराबर अधर में आप लोगों का एसी भुजा किस के बटे मोझागा यक्स जेट के बटे मोझागा होगा की नहीं बिल्कुल भुजाएं समनपात होती हैं अगर दो त्री बुज अपस में बराबर है तथा अब ध्यान दो को थोगा ध्यान सुनिएगा कोड़ ए जोगा कोड़ यक्स के बटे में बिल्कुल होगा कोड़ ए जहें कोड़ यक्स के बटे में अब यहां पर आप लोग द्यान दीजेगा और बोल रखा आ अगे यहां पर की COVID originated, की कोड य बराबर कितना भोला था 57 नस तो COVID electricity गर मैं 57 Herz रख दूँ तो कोड ब बराबर 57 नस और देंख संच अधोन अजयाख चलंग energy और आप लोग, जानते हो कि अगर मैं यहाँ यहां पर TRIuru early ABC के संग अधर मैं चलंग करूं कि तिर्भूज A B C में तो तिर्भूज के तिनु अंतों कोड़ों का यह कितना होता है अब कोड़ A कमान तो आपको मालू में दिया ही है 75 अंस कोड़ B कमान यहां से आपने निकाली दिया 75 अंस और कोड़ C कमान हमसे पूछा ही एक क्यूशन में अब कितना असान हो गया अब यहां 75 और यहां पर 57 जोड़ों कितना हो जागा 132 यह हो जागा आप लोगों के 132 अंस और प्लस कोड़ C बरावर इदार आप लोगों का 180 दिया है यहां से कोड़ C निकाल कोड़ C बरावर क्या होगा तो कोड़ C बरावर यहां पर 88 अस दिखे दिया है बिल्कुल देना चाहिए देखे ऐसे प्रस्ट नमबने है बस प्रेक्टिस करके जाओगे ना तो सत्तर में सत्ता नमबर बिल्कुल आप लोगों का फिक्स कोई रोकेगा नहीं आप लोगों क चलिए समझ में आ गया एक प्रस्ट ना आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ट देखते हैं प्रस्ट नमबर 9 चलिए प्रस्ट नमबर 9 देख लेते हैं मैं पेज भी साथ में ले रहा हूं उसको हल्करने के लिए 9 वाला क्या है कि बिंदू M जो की निर्दासांग दिया है मैन पर A मान लेता हूं और एक बिंदू यहां पर M है और M का निर्दासांग दिया है मैनस 3 का में 4 और पूछा है कि बताओ कि मूल बिंदू से दूरी क्या होगी यहां एम की दूरी पूछाए की, एम की दूरी क्या होगी, तो मूल बिंदू का डिर सांग 0 कमा 0 होता है, तो यहाँ पे अगर मैं दो बिंदू की बिच की दूरी का सुत्र लगाओं, एम निकालना है, मुझे एम, एम की दूरी निकालना है, तो एम बराबर क्या होगा, दो बिंद दूरी सुत्र निकलना है अब देखे इसमें क्या क्या लागा एक तो X1 कामा Y1 क्यालाता है और यह इसमें क्या लागा आप लोगों का X2 कामा Y2 यह बात आप लोग भी अच्छे तरीके से जानते हो बस अब आप लोगों को बैलू यहां पर पूटप करना है तो बैलू अब आप यह 0 है माइनस Y2 यहां पर 4 है इसका अपने होली स्क्वार कर दिया आप यहां से सिंपल देखे कितना आसान हो गयां यहां पर क्रणी में 0 में 3 जोड़ो गे तो कितना होगा आप illustrateल का S. तो तीन का स्क्वाइर कर दो प्लस जीरो में से चार घटा होगे तो माइनस के चार होगा इसका आप स्क्वाइर कर दो और एक बात अच्छी तरीके से आप जानते हो कि तीन का स्क्वाइर करोगे तो नो प्लस माइनस चार का स्क्वाइर करोगे तो प्लस का स्वाइर बहले ही मंच 5 लिखेंगे यहां पर कोई वेलूंच मेंजर नहीं दिदिया है संटीं में में चलिए नहीं सब्सक्राइब आगों कर दीजीए बैस अग्ला प्रश्च नम्म दस्वा यह पूछा है कि मैं बिन्दूहों माइनस दो कमा अचाई और मानस दो कमा दस को मिलाने वाले रेका खंड के मद बिंदू के निर्दसांग, अब मेरे प्यारों जो कितना ही ज़्यादा है, इसने असान क्यूसन पूछ दिया, मद बिंदू का निर्दसांग मतलब माले जे कि एक कोई बिंदू है, जिसका निर्दसांग उसने दिया है, माइनस दो कामा कि यहाँ पे 10 ठीक है दो बिंदू है अब इनको मिलाने वाले एक रिया का खंड बन गया मा लेते हैं कि A है और यह B है तो मद बिंदू अगर इन बीच में कोई एक बिंदू मद बिंदू है तो उसको यक्स कमा वाई माल लो अब उसी का निर्दे सांग पूछ रहा कि मद बि बिंदू का निर्दे सांग निकालने का मद बिंदू का निर्दे सांग अगर यक्स निकालना होना तो यक्स बराबर फर्मूला होता है यहां पे यक्स वन प्लस यक्स टू बटे टू इसी तरह वाई निकालना होगा तो य बराबर फर्मूला होता है वाई वन प्लस वाई x2 x2 का value कितना है यहाँ पे minus के 2 है और बटे में यहाँ क्या होगा 2 इसी तरह y निकल यह y बराबर क्या होगा y1 का value यहाँ पे 6 और plus y2 का value यहाँ पे क्या होगा 10 और बटे में 2 दोनों 7 में निकाल लो तो यहाँ जाएगा x बराबर minus के 2 प्लस गुड़ा मानस में करें तो यहाँ जाएगा minus तो minus के 2 यहाँ जाएगा y बराबर 10 और 6 14 बटे 2 कितना सिंपल है देखो x बराबर अब minus 2 अब minus 2 मिलके जाएगा minus के 4 बटे के 2 अईधर जाएगा y बराबर काट दो 2 बटे 14 तो यह y बराबर तो 8 आठ आगया इसको निकाल लो इसको कटाओगे तो यह भी दो बर में कड़ जाएगा तो x बराबर minus के 2 तो x बराबर minus के 2 y बराबर 8 तो हमने क्या माना था मद बिंदू करने सांग कि x का माई ही माना था न तो x का बिलू कितना आगया minus के 2 और y के बिलू कितना आगया 8 minus के 2 का माई 8 मद बिंदू का निर्दे सांग कहलाएगा देखते हैं दिया है देखें पहलो वाला अस्टन दिया है कि नहीं बिल्कुल बैस आप लोगों के एक बार प्रेक्टिस करके जाने मेरे प्यार बुच्चो सारे क्यूसंस करके चले होगे यह मेरी गरांटी है चलिए आगे पढ़ते हैं प्रस्ट नमर 11 देखते हैं प्रस्ट नमर 11 भी थोड़ा सा दिमाग लगाना है थोड़ा सा दिमाग घबाणा नहीं है थोड़ा सा दिमाग लगाना आप लोगों को कि किसी संबाव त्रिभूझ A, B, C में यदि A, D, B, C पे लंब हो तो A, D, Squire बराबर होगा थोड़ा सा दिमाग आपको लोगों लगाना घबाणा नहीं है देखे मैं आपको बता देता हूं यहां पर में एक त्रिभूज बना देता हूं थोड़ा जल्दी से ताकि आप लोगों को अच्छे से समझा पाऊं ठीक है जादा भारी नहीं है बहुत हलका ही है बस थोड़ा सा आप लोगों को कैल्कुलेशन थोड़ी से दिमाग लगाना ह है त्रिभुज यह BC तो मैं लेजिए इसको यह B और यह C कहा रहा है कि AD BC पर लंब है यह BC रहा है जो AD लंब है मतलब इसको D माना पड़ेगा देखो BC बोजा पर AD जो है लंब है मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे, AD पूछा है न, तो आप एक तिर्भूज देख रहे होगे ध्यान से, एक तिर्भूज आप लोगो को दिया है, ADC, एवला देखो, एवला तिर्भूज, ADC, यह छोटा वला तिर्भूज में ले रहा हूँ, ADC, अब यहाँ पे देखो ध प्रसाधार का स्कॉयर, जानते हो न, यह होता है, तो इसमें जब हम लोग पाइथा गुरस नियम लागाएंगे, तो ध्यान समझो, तो यह तो आप लोगों का लंब कालाएगा, यह आपका अधार कालाएगा, यह आपका कलाएगा, कहलाएगा एक नहीं, बिल्कुल लंब, यह A से अधार माल लेता हूँ, यह K से कड माल लेता हूँ, साटकट में, अब देखो, तो यहाँ जब हम में लगाऊँगा पाइथा गुरस नियम, तो कड स्कॉयर, कड मतलब AC का स्कॉयर, बराबर, लंब का स्कॉयर, लंब हमारे पास AD है, तो AD का स्कॉयर, प्लस अधार स्कॉयर, अधार हमरे पास क्या है, यहाँ पे, CD का यह, DC का यह, DC का यह, DC का स्कॉयर, तो हमने पाइथाकुरस नियम लगा दिया, कि AC का स्कॉयर, बराबर AD का स्कॉयर, प्लस DC का स्कॉयर, मतलब कड स्कॉयर, बराबर, लंब का स्कॉयर, प्लस अधार का स्कॉयर, अब दिखान से एक बात आप समझना, बिल्कुल दिखान से, अब संभावत्र भूज में सब भूजाएं बराबर होती है, संभावत्र भूज में सब भूजाएं बराबर होती है, तो यह बताओ कि जो AC है, जो AC भूजा होगा, वो BC के बराबर होगा कि नहीं, हो जागा आप लोगों का ad का square plus dc का square, अकोस्टेक में लिग देना, कि मैंने ऐसा क्यों किया है, लिग देना कि चुकी हम जानते हैं, कि ac जो है, वो bc के बराबर होता है, इसलिए हमने यह काम किया है, समझ्मया कि आप लोगों को, अब एक चीद द्यान से सुनो, यह जो bc आपको दिखाई दे रहा है, यह bc, और ad उसका मद बिंदू है, 20 में मद बिंदू है, तो क्या मैं यह नहीं कह सकता हूँ, कि यह जो bc होगा, ठीके, यह bc जो होगा, वो cd का दुगना होगा, दुगना होगा dc का, बिल्कुल, देखो, यह जो dc दिखाई दे रहा है, dc का अगर मैं दुगना कर दूँ, तो bc नहीं आ जाएगा, बिल्कुल, तो bc को मैं लिख सकता हूँ, 2 गुना dc, बिल्कुल, तो bc को मैंने यहाप लिख दिया, 2 गुना dc, तो bc कमाने अब लोग दोगा, 2 गुना dc का यह हो जागा, इस्कौर, और यह हो जागा, आप लोगों का, a d का स्कौर, और धन यहाँ हो जागा, dc का स्कौर, अगर लिख दना, कि चुकि हमने ऐसा क्यों किया है, है तो हमने ऐसा इसलिए कि आस कि हैं कि जूपे canada bye-o तुपन से कार दॉटमना डेसि कर दोंगा तो वी के बराबर आजागा इसलिए कश्वनेर्धस में था कि यहां कंडिशन क्या है तो यहां 2 का स्कौर करोगे तो चार तो चार डीसी का स्क्वाइर बराबर यह हो जागा आप लोगों का एडी का स्क्वाइर प्लस डीसी का स्क्वाइर अब यहां से देखो 4dc square, यह प्लस में इधर आगा तो मैरस में हो जागा, ठीक है? तो यह कैसे लिखो गया आप? 4dc square यह तो सब्लस dc square इधर आगा तो क्या हो जागा? माइनस dc square, बराबर इदर क्या बच जागा? एडी का e square आग 4dc square में से एक dc square आपने गठा दिया तो बच गया 3DC square ठीक है बरावर इधर बच गया आप लोगों का AD का square आप लोगों का east square है AD का east square बताओ आप लोगों का 3DC square का हो चाहाँ tes c d square का हो दोनों बात तो एक है यह चाहाँने回去 का c dध के स्क्वार का हो तो आप उसको सीडी को अच्छाइए डीसी को दोनों बात यह की है चौथ हवाल आप संजय बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा तो देखें मिनकान थोड़ा सा दिमाग लगाना है इसके बाद आंसर बिल्कुल आप लोगों के हाथ में रहेगा चलिए प्रस्ट नमबर बार अब थोड़ा सा ही दिमाग आपको लगाना है प्रस्ट नमबर बार में भी आंसर आपके हाथ में होगा चलिए देखें प्रस्ट नमबर बार पर लें में पढ़ता हूँ इसके बाद बताता हूँ आप लोगों को बोलाएगी त्रिभूज ABC के सिर्शो के निर्दसांग करम इतना इतना है यदि BC का मद बिंदू D है तो AD की माप होगी अब यहां पे चित्र बनाने पड़ाइग से शीत्र लैडिसा भी लेता हूं े भी सी यहीं बोला है ना इसत्रबू Zbc मेंfilled है. अब तीने का निरसांग दिया है. तो ए को मालता हूं, कि 7,5. बी को मालता हूं, 5,7. सी का निरसांग मालता हूं, माइनस 3,3. उसने बोला है कि यह दी BC का मत बंदर D, तो उसको BC का मत बंदर D है थे, मुझे D का निर्जा सांग चाहिए अब D जो है वो तो B और C का मद बिंदू है तो मद बिंदू का सुत्र निकालकर आप D निकाल लो फिर दो बिंदू की 20 की दूरी का सुत्र निकालकर AD निकाल लेना तो पहले मद बिंदू का सुत्र हम लगा के यहाँ पर D करने दे सांखी निकालेंगे और मद बिंदू का सूतर क्या कहता है मद बिंदू का सूतर कहता है मेरे प्यारवचो कि अगर आपको निकालना है D मद बिंदू है ना D तो D निकालना है तो मद बिंदू का सूतर कहता है कि X1 प्लस X2 बटे 2 होता है और कामा Y1 प्लस y2, 2 होता है छीक? तो यहां से निकल लो d, तो यहां वाज़ा है, एक लोगओं का d बराबर, और आपको मालू में कि यह आप लोगों का x1 कामा y1 कहलाँगा, और यह वाला बेलू आप लोगों का x2 कामा y2 कहलाँगा, यह पर लोग जानते हो तो यहां से x1 का value तो 5 आ गया प्लस x2 का value यहां पर minus के 3 है तो यहां पर लिख दो minus के 3 अब बटे में 2 y1 का value तो यहां तो 7 है प्लस y2 का value यहां पर 3 है और बटे में 2 तो यहां से पहले d निकालो मद्दे बिंदू तो d बराबर क्या हो जाएगा 5 प्लस गुडा मारस में करोगे तो minus के 3 बटे 2 और यहां से 7 तीन 10 बटे के 2 तो यहां से जब d मद्दे बिंदू निकालोगे तो 5 में से 3 जाएगा तो 2 बटे के 2 और यहां जाएगा 2 पाचे 10 और यहां से d जब निकालोगे तो यह भी तो कटेगा 2 एकम 2 तो 2 एकम 2 एक बार में कर गया यह 5 तो d बराबर कितना गया एक बटे 5 मतलब d का जो मद्द बिंदू आ गया वो 1,5 आ गया 1,5 आ गया तो मैंने इसको मालिया कि यह आपका हो गया 1,5 हमसे पूछा था कि उसनमे क्या कि हमको पूछा था कि ad का बेलू बताओ कि ad बराबर क्या होगा तो ad का बेलू पूछा है तो मैं इसको यहां पे लिग देता हूँ इसको इसतर कर दूँगा इसको a माल लेता हूँ इसको d मालेता हूँ तो एडी ग्याद करना मतलब दो बिंदो की बिश की दूरी ही ग्याद करना है, तो एडी बराबर क्या हो जागा, एक अधनी रिसांगती आया है, साथ कामा के पांच, और डी का अधनी रिसांगती आया है, एक कामा के पांच, अब एडी निकालना है, तेड़ी निकालो यहांसे दो बिंदू के बीच का सूतर क्या होता है आप लोगों का x1- x2 का Holy Square प्लus y1- y2 का Holy Square यही तो होता है तो आप जानते हो की x1 यहाँपे 7 है मारस x2 यहाँपे 1 है इसका Holy Square प्लस y1 यहाँपे 5 है मनस y2 भी यहाँ पे 5 है इसका holy square तो हो जागा करणी में 7 में से 1 जागा तो 6 का holy square प्लस 5 में से 5 गया तो 0 का holy square फिर करणी में देखो क्या हो जागा 6 का square करोगे तो 36, 0 का square करोगे तो 0, 36 में 0 जोड़ोगे तो 36 और 36 का वर्गमूल 6 तो 6 ही जो है एडी बराबर आ गया एडी मतलव 6 एकाई क्या जागा 6 एकाई यह हो गया अंसर देखिए दिया है क्या तो 6 मात्रक कही है या 6 एकाई के दून बात यह कही है तो यह हो गया 6 मात्रक जो है इसका right answer हो गया सी वाल आपसे जो है बिल्कुल correct answer हो गया समझ्वारा आप लोगों को देखिए कितना असान है बस एक बार practice करके जाने है आप लोगों को सारी चीजें असान है एक बार practice कर जाओना सारे प्रशन करके चले आओ गया चले मेरे प्यार उचो फटा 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 एक पेज और में ले ले लेता हूं इन क्यूसनों को हल करने के लिए तेरावा प्रशन देखे क्या है यादि सेख ठीटा बराबर दो तो ठीटा कमान होगा अब इतना ज्यादा सिंपल प्रशन तो आप अपने से भी कर शकते हो हाल ठीटा बराबर साथ यही पूछा था ठीटा कमान क्या होगा तो ठीटा कमान तो साथ हंसा गया साथ हंस का मतलब बी वाला आप संजय विल्कूल है राइट आंसर हो गया अब बताए इतसे भी ज्यादा सिंपल प्रशन आप कूछे एक मिनिट में कर दोगे आगे बढ़ोग बताए की को से ठीटा माइनस ढहां बोले रखी एक लगोगों को कॉठ इसञ्क्वारिट views यह मिनिक तीया हुआ है और नियम आप पढ़े मैं और है वहरे छी कौत इक सूत्र क्या होता है इसको हम लिख सकते हैं यह रूल है मतबर सुत्र है कि सूत्र है लिख सकते हैं आप पढ़े होगे तो जानते होंगे और यह आप जैसे आप लोगों का जैसे को इसे रहने तो वह स्कॉण स्कौर्टीटा इसको चेंज करने की जूरूत नहीं है अब द्हान से एक चीज समझदा है यहां पर टीटा से साइन स्कौर्टीटा थीटा बचा और बाहर आपका दिया हुआ है 1-acs square theta दिया हुआ है अफ ध्यां समझो 1-acs square theta फर्मूला होता I 네.ice 1-acs square theta फर्मूला होता है सिन स्कॉर्थिटा फर्मूला जानते हो नर्धों 1-galus square theta अबर साइन स्क्वर्थिटा होता है और नीचे आपका बचा ہी साइन स्कार ठीटा सानर स्क्षाओ ठीटा कैंसील आपका सिर्फ उपर वुपर वाला बजयेगा साइन स्कार ठीटा यह होगा आंसर अर। ठीटा। देखें दिया है क्या होई नहीं सकता है कि ना दे ध्यान से देखो नजरन का बिलकुल राईट आंसर का समझ में आ रहा है य। कोई होंनी चाहिए सहे फटा पंपड़ बढ़ेंगे हम प्रस्च नमर 15 कि तरह कि थे रफ कै में बहुत जादा ही ज्यादा भारी नहीं है बिल्कुल एक लाइन का अंसर है एक लम्रितिया पेलन के आधार का चेतरफल 925 cm स्कॉर है तो उसके आधार की त्रिजिया होगी अब मेरे प्यारों चुछ यह बताओ लम्रितिया बेलन बोला है ठीक है अब यहां पर बेलन आप है नो पाई सेंटीमीटर स्कॉर दिया है तो उसके आधार की त्रिजिया मतलब यह उसके आधार की त्रिजिया पूछ रहा है कि त्रिजिया क्या होगा अब आप ही बताओ मेरे प्यारों चो कि लम्रितिया बेलन के आधार का चेतरफल 925 दिया है ठीक है और लम्रितिया बे तो तरज्या आपके क्या गई तीन आई यह पुछा था ना कि तरज्या बताए तीन सेट्रीमिटर आगे आप बदाओ दो लाइन का अंसर है बिल्कुल पहला वाला आपसा दो लाइन के आप पुरूंत ऐसे ही कल्कुलेशन करके लगा पाओ इसको तुरन तो बताओ ऐसे से क् अंतरगत खीचीँ जया सकने वाले वर्ग का थ्रपय्म अब मेरे प्यार वच बताओ चार संट्पीमिटर त्रीव वर्ग भीथए ठीक है तो चार शंट्मिटर व्रीथैसल के सोटारघ्या अंतरगत के अनतरगत खीचँअ दो बना देता हूं इसके यहां से ब्रीथ खिका जाहा गया है यह इस तरह ब्रीत है ठीक है तो यह पर आकि चार संट्टिमार त्रीजर वाले ब्रीत के अंत्रकत इह अन चार door के ऊचिंच eager है तो प्रज़ा पिर्ट का छो एजंन चेंटिमीटर इसके बीसमें उसका चहितिमाल बताओं तो यह बात बताओ कि उवर्ग का चेंटीमीटर में यहां से यहां तक पूरा निकालना हो तो वीकरडशेंड तो पूरा ब्यास निकालना हो तो डी बराबर होता है ब्यास को अघ अगर में वर्ग का बिकडग बात करूँ मिल्कुल होता है। मतलब वर्ग का ब्यास के बराबर होगा? होगा कि नहीं? तो आपको होगे कि वर्ग का जो बिकड होगा, वर्ग का बिकड होगा, वर्ग का बिकड होगा, वर्ग का बिकड होगा, वर्ग का बिकड होगा, बिल्कुल होगा, अब जानते हैं कि वर्ग का बिकड क्या होता है, तो वर्ग का बिकड का सुत्र होता है, करड़ी में 2A, वर् 2 आ गया हम से पूछा क्या है तो आप जानते ही हो कि वर्ग का छहत्र फलाष में में यह निकालू तो आप बटे करड़ी में दू तो तो करोगे तो 64 करोगे तो बटी सेंटीमीटर इसक्वाइर जो है उसका छेतर फ़ल आगया मेरे प्यार जो कितना ज्यादा सिंपल थोड़ा सा दिमाग लगाने की जिरूरत है 32 मतलब 32 सेंटीमीटर इसक्वाइर आगया बिल्कुल राइट आंस रोल जाएगा के लिए कोई दिकत नहीं होनी चाहिए चलिए प्रस नमर 17 की तरफ बढ़ते हैं देखिए प्रस नमर 17 भी बहुत ज़्याद आईजी आपसे तो मादे पूछा है कि नेमडिकी सालणी के मादे बताएए अब देखिए वर गंत्राल आपको दिया ही है बारंबारता आपको दिया ही है शिर्फ मादे कुछा है मादे है एक तो कि न unc दूसरा कालम वारम बारता करता है दूसरा कालम बारम बारता करता है और लोग को यहां से if I से इनोट करते हैं उस्ते वर्यांतराल बारम बारता इसंक नहीं है एक आपको यकसाई बनाना पימ है इंट पाल envision यही दो चीज़ अलग से जुडता है यह दो चीज़ आप लोगों के दिया ही रहता है। देखो वरक अंतराल में आपको दिया है क्या तीन-पांच। इसके बदबदधांच Saat, इसके बाद cornerраMa согoda फूरा kindlyतक क्लों Come एक तीम में अपने से लिख देता हूँ यहां से है जु यहां चार दो एक 3 मैंने लिग दिया तो इह चीज दो तुँ घिताब में जो दिया था वोही तुमें लिखा हूँ अलग से चीजे है तो यह चीजे है एक सई एक साई मतलब क्या होता है मद्यमान मतलब 3 और 5 की बिच क्या है तो आपको पुण 3 और 5 तो 4 पांसर नो की बिच मुझे बस देखो कितना शींप अ थाउन दो नो का आपस में गुडा कर को निकालो सिगमा एसको जूड़ लो सीगमा एसको जूड़ लो सिगमा एफ़ाइइ इनका यूप कर लो तो यहां फे जूड़ो ते 28 और 28p कितना होता है 36 36 36 कितना होता है च्छाचट यह होगी आप लोगों का च्छाचट अब आपको समांतर माध्य का सुत्र आप जानते ही हो माध्य पूछा है ना माध्य सोरी माध्य माध्य का यह या माध्य का का यह तो माद एक सूत्र क्या कहता है, जिसे हम लोग X-bar निकालते हैं, माद एक सबार से डूंट करते हैं, तो X-bar परावर सूत्र होता है, sigma FI into XI, बटे में sigma FI, यह सूत्र कहता है, तो यहाँ पे sigma FI into XI कितना है? 6-6, sigma FI परावर कितना है? 10, तो 6-6 बटे 10 मतलब 6, 10 मलो, 6 जो ह वह माद दे आ गया, यही होगा answer, बिल्कुल यही होगा answer, दिया होगा, यूने दिया होगा, इस वही नहीं सकता कि न दे, देखे 6-6, दिया है न, तो कितना आसान है बताईए, आप घबरा जाओगे, बस एक बार प्रेक्टिस करके जाओगे, सत्तर में सत्तर नमर लेकर आ होगी, अब मेरे प्रेक्टा का फर्मूला आपको मालूम है, प्रेक्टा का फर्मूला मालूम है, तो आपको जीर नहीं, या कुछ बचे गए में मालूम है, तो चली में बता देता हूँ, मालू हो या नहीं, देखे प्रेक्टा निकालने का फर्मूला होता है, अनुकूल बहुत सिंपल है पहले फ्राइब लिख तब ही तुल लगा पाओगे अनुग कुल सम्भाव परड़ाम इसके बाद देखेगा इस सवाल पस पांच सिकेंड का है पांच सिकेंड में इसकेंड को आप लगा पाओगे यह फ्रमूला आपको मालूम है आप देखो द्यान समझो बोला कि एक पासा को एक बार फेका जाता है अब आप यह बताओ एक पासा है पासा को एक बार फेक होगे तो कुल संभो परडाम कितना होगे तो नीचे आप लिख दो कुल संभो परडाम तो 6 होगे यह तो जानता हो नीचे तो 6 ही होगे यह बाद तो कमफरम है इसके बाद अ सब्सक्सक्राइबRI समझार के नहीं ? इतना ज् הזהदा सी पहले बस एक बार आपको थोड़ा से दिम्यक लगाना है इसके बार आंसर बिल्कुल आपके हाथ में होगा यह भी फर्मूले पर ही है यह नहीं सौप प्रस्ट में जो है यह भी फर्मूले बीना फर्मूलक नहीं लगा पाऊगे इसको बोला कि यदि किसी आवरिती वित्रन क मादे मादे तो आपके दिया है मादिका भी दिया है पूछ रहा कि बहुलक बताईए अब फर्मूला मालम रहेगा तभी तो तुम्हें लिख देता हूं भाई फर्मूला यह कहता है कि बहुलक बराबर जो होता है वो तीन गुड़े क्या होता है मादिका क्या होता है तीन मादिका होता है फिर इसके बाद कोश्टक बंद कर दो माइनस दो गुड़े माद्य होता है जब तक फर्मूला नहीं याद रहेगा तो तक आप लगा ही नहीं पाओगे इस क्यूसन को अब सारी बैलू आपको दिया है बहुलक आपसे पूछा है तो बहुलक की जंगा आप त गाप अपर प्रेक्टिस करके जाओगे तुरं ता फिसको लगा पाओगे अब देखो ए प्रेक्टिस करके जाओगे तुरंधा पीसको लगा पाओगे अजिए एक हुगा है एक से ज़ाधा होही नहीं सकता है एक से कम हो जाए चलेगा लेकिंप पूरा अधित्तम बलु यह यह одस्य होता है 3 बटे 5 क्या होगा 3 बटे 5 तो आपको ओगे यह थो चोटा ही होगा यह भी होगा यह 4 बटे 3 यही नहीं होगा क्याँकि 4 बटे 3 में जब 4 में 3 का भाग दोगे तो 3 है कम 3 1 बचे गए फिर 10-6 3ículos 3lection यह 1 सब्सक्राइब टेब लोगा किल में हैं करा दिया कल विडियो बहुत ज़्यादा लोग होगा अब बहुत अच्य तरीकिया हूँ इसकी प्रेक्टिस करो आज इसकी प्रेक्टिस कर लो कर लो वो खंड बवला करा दूगा और वीडियो को लाइक करके शेयर करो इतना पढ़ियां से पढ़ाया हूं मैं यह घंटे लग गया है मुझे सारी क्यूसन समझाने में तो लाइक करके सेयर करो कर दी माले लाइक कर्यार लाइक कर देgg है झाली में तो लाइक करो वीडियो झुशे कर्म तो लाइक को शेम कर दो नहाँ लाइक इंग कर दोत्त्वशे कर दो बईने कर सकतवाँ झाली मैं